2019 में रिलीज हुई एक रश्य नूवी सन ओफ और रिच। रश्या के सबसे अमीर आदमी की एक बिगडी ही ओलाद गृषा जो अपना सारा टाइम नाइट क्लब, पाटीज, लोगों को परिशान करने में और रूस तोड़ने में भीटाता रहता है। ग्रिशा इतना ज़्यादा अमीर है कि वो दूसरों को अपने सामने कुछ नहीं समझता। ग्रिशा एक रात को एक लड़की को परिशान करने के बाद में सड़क पर अपनी लगजरी कार अंधा दुन चला रहा था तो ट्रैफिक पुलिस वाला उसको रोक देता है। जैसा कि वो हमेशा करता आ रहा है लेकिन ये ट्रैफिक पुलिस वाला ब्राइब नहीं लेता है और वो ग्रिशा को रोकने की कोसिस करता है। नहीं तो ये पूरी तरसे डिगर जाएगा। ग्रिशा के फादर उसको कीच के बाहर राते हैं और बहुत चिलाते हैं लेकिन ग्रिशा उनके सामने सिग्रेट पीने लगता है। क्योंकि ग्रिशा को मन में ये लगता था कि वो उसका इकलोता बेटा है इसलिए उसका फादरे जाते हैं और ग्रिशा को सुधारने के लिए अपनी एक फिमेल फ्रेंड एनस्टीशा के पास जाते हैं जो कि एक टीवी प्रडियोसर थी। वो ग्रिशा के डैड को अपने एक फ्रेंड जो की हॉरर मोई में और सैट डिजाइनिंग में स्पैसलिस्ट था उसके पास ले जाती हैं। ग्रिशा के फादर और अनस्टीशिया जब लिव के घर पे आते हैं तो वो देखते हैं कि लिव एक फ्रस्ती से लटका हुआ है लेकिन ये सब फेट था ये सब उसमें डिजाइन कर रखता था। एसी डिजाइन और डिवैसेज बना के लोगों की आंखो को ट्रिक करता था। ग्रिशा के फादर को अपना थम्ब काट के रिखाता है जो कि अस्री नहीं था। ग्रिशा के फादर लिव को अपने बेटे के बारे में बताते हैं और उस फजुदान में की लिए कुछ प्लान करने को कहते हैं। यहार क्यों नहीं किये, लिधिशा कहता है कि कल रात को मैने तुमें जंदगी में पहली बार दिखा है, तभी इस गाओ का लैंड ओनर डिमेटरी आता है, जो अपने बेटे लेक्जी को चाबुक मारने के ली यहारे के लीए लेक्जी चाबुक अवडी को देता है, अवडी ग्रिशा को चाबुक से बहुत मारता है। लेंडोर कहता है कि मेरी चाय खतम होने से पहले मेरा घुड़ा तयार हो जाना चाहिए। ग्रिशा को बिलकुल समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या चल रहा है। एडिशा को असवल के अंधर लेकर जाता है जहां पर ग्रिशा को कहता है कि मुझे कॉल करना है। मैंने अगर अपने फादर को बता दिया तो सब की वाट लगा देंगे। तो आडिशा कहता है की भाई ने क्या हुता है, मुझे तो कुछ नहीं पता। चुप चाप गोड़ा तयार कर ले नहीं तो और चाबू के खानी पड़े। और ग्रिशा को दूसरे लोगों के साथ में अब फासी लगने वाली होती हैं क्योंकि ग्रिशा ने यहां से भागने की कोशिस की थी ग्रिशा को फासी लगने ही वाली होती है कि वहां पे लैंड ओनर की डॉटर अगलाया आ जाती है जो अपने फादर से कहती है कि आज मेरा बर्डे है आज किसी को फासी नहीं होनी चाहिए इस बात पे वो ग्रिशा की फासी माफ कर देते हैं गाव में होती हुई ये सब चीजे आस्मान में उपर उठता हुआ एक bird देख रहा होता है ये bird गाव के बाहर बनी वे एक बिलिदिंग में पहुंसता है जहां पता चलता है कि ये कोई bird नहीं है ये bird की shape में एक drone है जिसे हमें पता चलता है कि ये कोई time travel नहीं है ये ग्रिशा के पापा ने ग्रिशा को सबक शिखाने के लिए पूरा सेटप तयार करवाया है जिसमें TV प्रोडूसर अनेस्टीशिया और उसके हॉरर मुवी के फ्रेंड ली ने पूरा गाउं का सेटप तयार करवाया है जिसमें ग्रिशा को ये फी लोगा की 18th सेंचुरी के विलेज में है जहां पर वो एक औरमोस्ट स्लेव की जिंदगी जीएगा है ताप एक आम करने वाले सभी लोग एक्कर्स हैं और गाउं में अलग अलग जगर पे फिदन कैमराज लगाएगे हैं और माइक्रोफोन के जड़िये सभी एक्कर्स को इंस्ट्रक्शन दी जाती हैं कि किसको क्या करना है और गल्पी से अगर कुछ भी गडबर होता है तो यहां पर एक स्लाइप पर तैनाद किया गया है जो ट्रेंक्वेलाइजर गल्प से ग्रिशा को किसी भी टाइम बेगोज कर सकता है और इतने बड़े और मेंगे सेट अप के लिए ग्रिशा के फादर के पास बहुत सारे पैसे थी लेकिन वो ग्रिशा को सुदारना चाते थी इधर ग्रिशा ये सोच रहा होता है कि वो टाइम ट्रेवल करके साइट पास्ट में आ गया है ग्रिशा की हालत बहुत बुरी थी उसको जमीन पर मीन रही आती है उसको सुबे सोरज उगने से पहले उठना पड़ता है उसको जंगल में बातरूम करना पड़ता है उसको घटिया breakfast दिलता है और discipline में नहीं रहने पर चाबुक से मार खानी बढ़ती है एक दिन Grisha खेत में ऐसे ही बैठा होता है तो उसको किसी के रोने की आवाज सुनाई देती है वो देखता है कि अगलाया रो रगी होती है अगलाया बताती है कि उसके father उसकी साधी एक रिच पर बोड़े आपनी से करना चाहते है इसलिए वो बहुत दुखी है इस पे ग्रिशा कहता है कि ये तो अच्छी बात है बोड़ा जल्दी ही मर जाएगा और सारी दौनत तुम रख लेना एक दिन ग्रिशा चिकन सूप बनाने के लिए चिकन को चुरा लेता है क्योंकि यहां से वेजेटेरियन खाने से ये बोर हो चुका था ग्रिशा का फैन जब ग्रिशा से चिकन सूप मांगता है तो वो कहता है कि मैंने तो सारा चिकन सूप खतम कर दिया है ग्रिशा का फ्रेंड कहता है कि मैंने तुमारे लिए तुमारा सारा काम किया है तो वो कहता है कि मैंने भी तो तुमारे हिसे का सुब खतम कर दिया है एडवे को जब पता चलता है कि चिकन गायब है तो वो सभी घोडे के रखवालों को इखटा करता है और उनको पूछता है कि बता दो कि किसने चिकन चुराया है नहीं तो रेंडमली में किसी को सलेक्ट करके उस पेज कोड़े बरसाऊंगा एडवे ग्रिशा की फ्रेंड को उठा ले जाता है लेकिन ग्रिशा को अभी भी इसे कोई फरक नहीं पढ़ रहा था तभी ग्रिशा देखता है कि एक लड़की लीजा गोड़े सी नीचे उतर रही होती है तो वो उसका अंडर्वेर देख लेता है फोड़ी देख सोचने के बाद में ग्रिशा को रेलाइज हुआ कि ये लड़की मौड़न अंडर्वेर पहन के कैसे गुम रही है ये तो 1860 है ग्रिशा लीजा के पास दोड़ के जाता है और उसको उसका अंडर्वेर दिखाने को कहता है वो कहता है कि तुम्हारे पास फ्यूचर के अंडर्वेर कहां से आगे वो उसके साथ जबर्दस्तिक करने लगता है लेकिन तभी वहाँ पे दूसरे विलेजर्स या फिर एक्टर्स आ जाते हैं और लीजा वहाँ से घोड़े पे बैट के चली जाती है जब कंट्रोल बिल्डिंग में ग्रिशा के फादर ये सब बंद करने को कहते हैं क्योंकि उनका बिटा अभी भी नहीं सुधरा था और अभी भी वो लड़कों के साथ जबर्स्तिक करने पे उतर आया था लेकिन तभी वहाँ पे एक नियूज आती है कि ग्रिशा लीजा से माफी मागना चाता है अब ये इन लोगों को एक positive development दिखा तो वो लीजा को instruct करते हैं कि वो ग्रिशा से जाके मिले जब लीजा ग्रिशा से जाके मिलती है तो ग्रिशा उसको sorry बोलता है तो लीजा उसको माफ कर देती है उस दिनों बाद में इस गाव में एक बहुत बड़ा festival होता है जिसमें ये कहा जाता है कि ये रात जिस लड़की या लड़के के साथ आप बिताओगी वही जिन्दगी में आपका partner बन जाएगा इस festival में ग्रिशा को अग्लाया मिलती है जो अपनी बुड़े आदमी से साधील की डेट नज़िक आने की वज़े से परिशान थी और वो कह रही थी कि मैं नदी में कूद के सुसाइट कर दूँगी और वो नदी में कूदने के लिए चली जाती है डायक्टर्स चाहते थे कि वो अग्लाया को बचाने के लिए उसके पीछे जाया थाकि उसमें सिंपथी का एमोशन ड्वेलप हो सके लेकिन ग्रिशा उसके पीछे नहीं जाता है बलकि वहाँ पर बैटी हुई लीजा के पास आके बाते करने लग जाता है और कहता है कि मैं तो future से आया हूँ वहा पर बहुत सारे technology से अभी वहाँ पर ग्रिशा का friend आता है और वो कहता है कि अग्ल्या नदी में डूबने गई है तो ग्रिशा को याद आता है कि वो suicide करने की बात कर रही थी तो Grisha अगलिया को बचानी के लिए नदी की तरफ जाता है और उसको सेव कर लेता है अगलिया कहती है कि तुमने मुझे क्यूं बचाया मुझे ऐसी जिंदगी नहीं जीनी है लेकिन Grisha उसको उसके घर पे लेके जाता है अगलिया ग्रिशा के क्लोज होने की कोसिस करती है लेकिन वो वहाँ से चला जाता है कंट्रोल रोम में बैठे लोगों को भी समझ में नहीं आता कि ये कहां चला गया क्यों कि बाई नेचर ग्रिशा एक प्लेबॉई था लेकिन अगलिया को छोड़के ग्रिशा अपने फ्रेंग के पास जाता है और वो पुसता है कि लीजा कहां पे रहती है मुझे लीजा से मिलना है इधर कंट्रोल रोम से लीजा को इस्ट्रक्शन पास की जाती है कि ग्रिशा तुम से मिलने आ रहा है कि इस दिन जो भी जिसके साथ रहेगा वही उसका पार्टनर बनेगा सच हो जाए लेकिन लीजा कहती है कि उसके फादर की तबियत सही नहीं है वो नहीं चलेगी इस बात पे ग्रिशा काफे डिसपॉइंट होता है अगले दिन डारेक्टर लीजा को समझाता है कि ग्रिशा का इंट्रेस्ट अब अधिया से हट गया है और वो तुमारे में इंट्रेस्टेड है इसलिए लीजा को अब उसके लव इंट्रेस्ट का रोल प्ले करना पड़ेगा लीजा का ये नया रोल लीजा के असली बॉइफेंड एलेक्सी को पसंद नहीं आता जो यहाँ पर लैंड के बेटे का किरदार निभा रहा था लेकिन लीजा उसको कहती है कि हम सब ग्रिशा को एक अच्छा इंसान बनाने के लिए आए हैं और हम सब का साथ ही इस प्रोजेक्ट को सफल बना सकता है अब ग्रिशा लीजा के साथ जदा टाइम स्पेंड करने लगा और धीरे दिरे इ अनेस्थीसिया स्वाइपर को कहती है कि अगर कुछ भी हो तो ड्रोन को शूट कर देना लेकिन ठैंक्फुली एंड में ड्रोन ठीक हो जाता है और सही तरीके से उड़ने लगता है इधर एलेक्सी और अगलाय दोनों ही गुस्ता थे क्योंकि एलेक्सी की गल्फरेंड को ग बहुत दूखी होती है अगलाय और अलेक्सी को डरेक्टर गुला के बहुत ढारता है और कहता है कि तुम दोनों का रोल भाई बेन का है और सेट पर कम से कम भुक जाते हैं और डारेक्टर इंग बोनों को जौब से निकाल देता है लिजर लीज़ा अपने बहुएंड के ब थोड़ी के लुकने के बाद में लीजा आ बोल देती हैं और ये दोनों मिलकर किस करने लगते हैं। कंट्रोल रूम में खुसी का महौल होता हैं क्योंकि जिन्दगी में पहली इबार सिंफेती और लव का इमोशन गृशा के अंदर जागा था जिसकी वज़े से उसके डैड काफी खुस थी। दूसरी तरफ अगलाया जिसको सैट से बाहर निकाल लिया गया था वो एक टीवी टॉक्सों में जाकर ये इंटर्व्यू देती हैं कि रश्या के रिचेस्ट बिजनसमैन के बेटे गृशा को किड्नेप किया गया हैं और वहाँ पर उसको बहुत बोरी तरह से रखा जा रह रश्या की पुलिस इस बात को धंबेगताते लेती हैं और इस किड्नेपिंग के केस की इन्वेस्टिगेशन में लग जाती हैं इतर गिशा के फादर पैनिक हो जाते हैं और वह कहते हैं कि सब सट डाउन कर दो और चलो यहां से लेकिन डिरेक्टर कहता है कि जाना चाहते थे वो भीड में से एक लड़की को चुनते हैं तो उस लड़की के फादर मंगोल से अपनी बेटी की भीक मागते हैं लेकिन मंगोल सब को फेर चांस देते हैं इसलिए वो कहते हैं कि तुम हमारे एक सैनिक से लड़ो अगर तुम जीत गए तो तुमारी बेट हिया होता है यह दोनों fight करते हैं और fan एक उस लड़की के father का सर ही काट देता है जो कि fake था father का ऐसा sacrifice दे के mangols उस लड़की को free कर देते हैं और दूसरी लड़की को अपने साथ ले जाने की planning करते हैं वो Lisa को चॉइस करते हैं अब उसके लिए लड़ने वाना कोई नहीं था Grisa का friend Grisa को कहता है कि क्या तुम अपनी lady love Lisa को protect नहीं करोगे तो Grisa confused हो जाता है और वहां से डर के मारे जाने लगता हैं सब को ये बात काफी surprising लगती है क्योंकि उनसा को लग रा था कि वो Lisa से बहुत प्यार करता है और control room में भी काफी disappointment हो जाता है लीजा Grisa को help के ले बुलाती रहती हैं लेकिन Grisa चला जाता है Grisa थोड़ी देर बाद में घोड़े पे बैड़के आता है और मंगोल से थोड़ी fight करने के बाद में लीजा को वहाँ से गोड़े पे बिठा के ले जाता है Grisa के जाने के जेस्ट बाद में ही वहाँ पे पुलिस आ जाती है लेकिन Grisa यहाँ पे था ही नहीं तो डिरेक्टर कहता है कि मेरी movie की shooting चल रही थी जिससे Grisa काफी confused हो जाता है फोल खुलती हुई दे के लीजा सब बताने ही वाली होती है कि ठीक उसी ताइम स्नाइप पर ट्रंक्विलाइजर से Grisa को बेहोस कर दीता है अगले दिन Grisa हॉस्पिटल में उड़ता है जो उसको तीन महीने पहले आता था उसको अपनी गलती का एसास होने की वज़े से वो अपनी लगजरी कार उस ट्रैफिक फुली सवानी को दे देता है जिसको उसने हॉस्पिटल पहुचा दिया था एक दिन नाइट कलब में Grisa, Alexi और अगले को देखता है तो वो पूचता है कि लीजा कहां पे है तो Alexi और अगलेया दोनों मिलकर उस पूरे गाव के सैट अप के बारे में बता देते हैं और उसको लीजा के पास ले जाता है Grisa लीजा से मिलता है और कहता है कि उसने जो भी कहा वो सच है वो आज भी उससे प्यार करता है तो लीजा कहती है कि वो भी उससे प्यार करती है और दोनों मिलके किस करते हैं उस दिनों बाद में हम देखते हैं कि Grisa के फादर एनेस्टेशिया से साधी करते हैं और अपने फादर को थैंक्स कहता है कि उन्होंने उसको एक बैटर परसन बनाया और इस क्रेजी प्रोजेक्ट में डाल कर अब उसको सुधार लिया है और वो अपने फादर से गले लग जाता है अब Grisa ने जिन्दगी का पेसाई ये बना लिया है कि जिच बिगडेल बच्चों को यहाँ पे लाया जाएगा और वो उनको सुधारने का इस क्रेजी प्रोजेक्ट में काम करेगा इसी के साथ की मूवी खतम हो जाती है